पश्चिम बंगाल में आप स्टार प्रचारक हैं, जाने वाले हैं, होके भी आए हैं, नाथ संप्रदाय से भी जुड़े लाखों लोग वहाँ पर रहते हैं। क्या मैसेज होगा पश्चिम बंगाल के लोगों के लिए, और ख़ासतौर पर ऐसे वक्त जब पॉलिटिकल फाइट इतनी नैरो हो गई है, इतनी संकीर्ण हो गई है कि वहाँ पर हिंसा से कम पर बात ही नहीं होती है।
देखिए, बंगाल भारत की सांस्कृतिक राष्ट्रवाद की भूमि है और बंगाल की धरती में मुझे तो आश्चर्य होता है कि शासन की योजनाओं को वहाँ तक, उन गरीबों तक, उन गांवों तक आज तक क्यों नहीं पहुँचने दिया गया। अठारह में बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने आनंद मठ नाम का एक उपन्यास लिखा था। बंगाल के विप्लव के बारे में उसमें बहुत विस्तार से चर्चा है। अगर बंगाल के अंदर ग्रामीण क्षेत्र में देखना है तो दृश्य आज भी देखने को मिलते हैं। राज्य सरकार अपने स्तर पर तो कोई काम करती नहीं, लेकिन केंद्र सरकार की योजनाओं को भी लागू नहीं होने देती। वहाँ गरीबों को आवास नहीं मिलते, वहाँ पर गरीबों के लिए, किसानों के लिए किसान सम्मान निधि लागू नहीं किया गया। जो देश के किसान, उत्तर प्रदेश में दो करोड़ बयालीस लाख किसान प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि से आच्छादित हैं, छह हजार रुपये सालाना उन्हें मिल जाता है, उनके खाते में आ जाता है। बंगाल का किसान उससे वंचित है क्योंकि वहां की राज्य सरकार ने, टीएमसी की सरकार ने लागू नहीं होने दिया। प्रदेश में हम, उत्तर प्रदेश में हम 40 लाख गरीबों को चार वर्ष में मकान दे दिए एक एक, बंगाल के अंदर लागू नहीं होने देता है। प्रदेश के अंदर 6 करोड़ गरीबों को आयुष्मान भारत का 5 लाख का स्वास्थ्य बीमा का कवर हमने दिया है, वे बंगाल में आयुष्मान भारत को लागू नहीं होने देते हैं। हमने प्रदेश के अंदर एक करोड़ अड़तीस लाख लोगों को निःशुल्क विद्युत कनेक्शन दिए हैं, बंगाल के अंदर ये लागू नहीं होने देते। उत्तर प्रदेश के अंदर हम लोगों ने यहां पे फ्री में रसोई गैस के कनेक्शन दिए, वे लागू नहीं होने देते। ये सब भारत सरकार से मिलने वाली सहायता है, भारत सरकार के सहयोग से हम कर रहे हैं। तो खुशहाली उत्तर प्रदेश में होगी या बंगाल में होगी? जब लागू हम प्रदेश के अंदर कर रहे हैं, ईमानदारी से लागू कर रहे हैं, इसीलिए डबल इंजन की सरकार चाहिए। इसीलिए कहा जा रहा है कि दोनों केंद्र और प्रदेश सरकार मिलकर के जब चलती है तो उसका दुगना लाभ और कई गुना लाभ जनता को प्राप्त होता है। लेकिन जब दोनों अलग-अलग ध्रुव हो जाते हैं, केंद्र की योजनाओं को राज्य में नहीं लागू कर देंगे, जब ये बेंड अपॉन करके कोई राज्य सरकार तय कर देगी तो हो सकता है उनको अपनी राजनीतिक संतुष्टि हो जाए। सफर तो गरीब करता है, गांव करता है, किसान करता है, नौजवान करता है, और यह बंगाल के अंदर हो रहा है।